पीयो के में एर स्ट्राइक के बाद मुख्यमंत्री मनुहरलाल खटर और बीजेपी नेताओं ने सेना को बढ़ाई दी सेम खटर ने कहा कि सेना के कारवाई के बाद देश श्वासियों में संतोश है और अगर जुरूत पड़ी तो आगे भी कारवाई की जाएगी पाकिस्तान क्योंके आतंकवादियों को साहता करता है जो आप देना बहुत आवशिक था और प्रधानमंत्री जीने जैसे गोशना की थी कि जो सेना है वो अपने मर्जी से अपना जो भी समय स्थान जो भी उनको चुनना है चुन करके करवाई करें और इस सेना ने करवाई की है तो इस सेना की करवाई करने के बाद मैं समझता हूँ देश के नागरिकों को इस बात का संतोश है कि पाकिस्तान को उसकी करने का फल मिला है भारत की वायु सेना ने जिस प्रकार से पाकिस्तान के अंदर स्तित जो आतंकी कैम्प हैं उनको नश्ट करने की जो कारवाई की है पुरे देश को अपनी सेना पर गर्व है और यह उन तमाम शहीदों को सची शर्दांजली है और यह बात आतंक वादियों को समझ लेनी चाहि चाहिए पाकिस्तान के ध्यान में आ जानी चाहिए कि भारत के सेनिकों का अगर एक बूंद खुन बहेगा तो भारत की सेना चुप नहीं बैठेगी सारा देश आकरोस में था गुस्से में था प्रतिक्षा कर रहा था मैंने प्रधान मंत्री जिने में कहा था ना भूलेंग इसकी प्रतिक्षा कर रहा है आज जो मोदी ने कहा था वो करके दिखा दिया आज घर में घुसकर पाकिस्तान को मारा है जो उनके तंकवादी अड़े हैं उनको नेस्ता नबूद किया गया है और निरिंदर मोदी ने सिद्ध कर दिया कि निरिंदर मोदी जो कहता है वो करत है 56 की चाती ने आज अपना क्रिश्मा दिखा दो